वैलेंटाइन डेव वीक के बीच एक लड़की ने बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव को एक चिठी लिखी है लड़की की ओर से लिखी गई चिठी सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है लड़की ने चिठी में खुद को बेरुजगार बताया है लड़की ने कहा कि आपने तो अपनी लव मेरिज कर लिया लेकिन हमारे लव पर बेरुजगारी का अर्चन है नौकरी का जुगार लगवाईए नहीं तो हमारे लव किसी और जुगार के साथ फरार हो जाएंगे लड़की की ओर से डिप्टी सीएम को लिखी गई चिठी की चर्चा सोशल मीडिया पर हो रही है लड़की ने तिजस्वी यादव को लिखी गई चिठी में अपने प्यार का जिक्र किया है लड़की का कहना है कि वो किसी लड़के से प्यार करती है लेकिन उनकी शादी में बेरुजगारी अर्चन बनी हुई है अफेर के उमर में करंट अफेर पड़ रहे हैं सोचते थे नोकरी लगेगा तो प्रपोज करेंगे लेकिन नोकरी तो लगने से रहा एक तो बैकेंसी नहीं आता और बैकेंसी आता भी है तो बेपर लीग हो जाता है लड़की ने लिखा इस सब देखते देखते लगता है कि इहो बैलन्टाइन अईसन ही पार हो जाएगा और हम परपोज भी ना कर पाएंगे उधर हम कंपिटिशन की तैयारी में लगल है और बाबु जी मने मन हमार बया की तैयारी में है हमारी सब सहेली लोग का तो बच्चा भी हो गया है बया के बाद हम बड़ी मायूस हो रहा है इस सब सोच के बड़ी उमीद से चिठ्थी लिख रहे हैं नौकरी का जुगाड लगवाईए, नहीं तो लेखक सहब किसी और जुगाड के साथ फरार हो जाएंगे। प्यार बिना नौकरी लेके क्या करेंगे? लड़की ने चिठी में लेकक प्रभात बंदुल्या का जिक्र किया है, वे बिहार के और अंगाबाद के रहने वाले हैं।